यहाँ पर I want to apply for और यहाँ पर सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर PF एडवांस फॉर्म 31 ही आ रहा है, फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 और 10C नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? और यहाँ पर प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद I want to apply for और यहाँ पर देखिए सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो पहले only PF advance form 31 आ रहा था, अब यहाँ पर फॉर्म 19 भी आ गया, 10C भी आ गया और यहाँ पर स्कीम सर्टिफिकेट फॉर्म 10C भी आ गया। यहाँ पर देख सकते हो फॉर्म 19 और 10C आ गया।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई शानदार वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, काफ़ी सारे मेरे को कमेंट आते हैं, काफ़ी सारे मेरे को मैसेज आते हैं। मेरी जो ट्विटर इंस्टाग्राम आईडी है जिसका नाम है आई प्रदीप शर्मा, कहते हैं कि भाई खासकर जो नए pf मेंबर रहते हैं उनको पता नहीं रहता, तो कहते हैं कि प्रदीप भाई हमने कंपनी छोड़ दी है, दो महीने कंप्लीट हो गए हैं। कोई भाई कहता है कि पाँच महीने कंप्लीट हो गए, कोई भाई कहता है तीन महीने कंप्लीट हो गए, कोई भाई कहता है चार महीने कंप्लीट हो गए। कहते हैं कि भाई कंपनी छोड़े हुए में दो तीन चार पाँच महीने हो गए हैं, बट जब हम फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए जाते हैं तो वहाँ पर PF एडवांस फॉर्म 31 ही शो हो रहा है, फॉर्म 19 और 10 सी शो नहीं होता। और आप कहते हो कि अगर आपने कंपनी छोड़ दी है, दो महीने कंप्लीट हो गए हैं, फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करना है तो फॉर्म 19 और 10 सी अप्लाई करना पड़ता है। तो भाई प्रदीप भाई फॉर्म 19 और 10 सी तो शो ही नहीं हो रहा, तो कैसे अप्लाई करें? तो don't worry, ये वीडियो अगर आप पूरी देख लेते हो तो आपको जो है कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी, प्रूफ के साथ बात करेंगे और फिर आप खुद कहोगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि प्रदीप भाई बिल्कुल सही आपने बताया यार, अब हमारा फॉर्म 19 और 10 सी शो होने लग गया। तो चलो भाई वीडियो को शुरू करें, इससे पहले वीडियो को लाइक कर दो और आगे इस तरह की रेगुलर हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और हमने टेलीग्राम पर भी चैनल बना लिया है, टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते
तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए हमारे एक फैमिली मेंबर को सेम प्रॉब्लम आ रही थी, उसको जॉब छोड़े हुए, नौकरी छोड़े हुए छः महीने से ज़्यादा हो गया था, बट स्टिल फॉर्म 19 और 10 सी शो नहीं हो रहा था फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने epfo का जो uan नंबर का पोर्टल इसको मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ पर पूरी डिटेल मेंशन करके UAN number, password, captcha code mention करके मैं जो है साइन इन लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन कर लिया है। अब यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर क्लेम फॉर्म 31, 19 एंड 10C 10D का जो ऑप्शन है ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन करके मैं वेरीफाई कर लेता हूँ और यहाँ पर यस कर देते हैं। बैंक अकाउंट नंबर वेरीफाई हो गया है। उसके बाद प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम का जो ऑप्शन है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर I want to apply for और यहाँ पर सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर PF एडवांस फॉर्म 31 ही आ रहा है, फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 और 10C नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि उन्होंने जॉब तो छोड़ दी है, नौकरी छोड़ दी, बट इनकी जो करंट जो pf मेंबर आईडी है उसमें डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं है। और जब तक आपकी करंट pf मेंबर आईडी में डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं रहेगी तो सिस्टम को कैसे पता चलेगा कि आपने नौकरी छोड़ दी है, कौन सी डेट को आपने नौकरी छोड़ी है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पर मैं व्यू का जो ऑप्शन है इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो है सर्विस हिस्ट्री का जो ऑप्शन है ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे इनकी टोटल दो pf मेंबर आईडी है, एक में डेट ऑफ एग्जिट मेंशन है, दूसरी जो करंट जो pf मेंबर आईडी है इसमें डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं है, यहाँ पर नॉट अवेलेबल आ रहा है। तो यही एक सबसे बड़ा कारण रहता है। अगर आपने नौकरी छोड़ दी है, 3-4 महीने हो गए हैं, आगे आप कंटिन्यू नहीं करना चाहते, आप चाहते हैं कि अब आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कर लें, फॉर्म 19 और 10C अप्लाई करना चाहते हैं बट फॉर्म 19 10C show नहीं हो रहा, तो इसका एक यही कारण है कि आपकी जो करंट जो pf मेंबर आईडी रहती है इसमें डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं है। यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूं कि जब भी आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 और 10C अप्लाई करें तो यहाँ पर अगर आपकी सर्विस हिस्ट्री में एक से ज़्यादा pf मेंबर आईडी रहती है तो पुरानी pf मेंबर आईडी का पैसा करंट में जरूर ट्रांसफर कर लीजिएगा। अगर ट्रांसफर नहीं करेंगे तो पुरानी pf मेंबर आईडी का पैसा आपका फंस जाएगा। तो जब भी फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 10C अप्लाई करें, पुरानी जितनी भी आपकी pf मेंबर आईडी है उसका पैसा करंट में जरूर ट्रांसफर कर लीजिएगा। अगर आपको नहीं पता कैसे ट्रांसफर करते हैं तो इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो वीडियो देख लेंगे तो आप खुद से ही घर बैठे ऑनलाइन आप जो है ओल्ड pf मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आपने देख लिया। अब चलिए यहाँ पर मैं फटाफट से जो है इनका डेट ऑफ एग्जिट मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बता दूं डेट ऑफ एग्जिट आप खुद से भी अपडेट कर सकते हो और अपनी कंपनी से भी डेट ऑफ एग्जिट जो है मार्क एग्जिट आप करवा सकते हो। बट यहाँ पर मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि अगर आपकी कंपनी लाइव है, कंपनी चालू है, कंपनी बंद नहीं हुई है, तो अपनी कंपनी से आपका जो नियोक्ता है, आपका जो एम्प्लॉयर है, उससे ही डेट ऑफ एग्जिट मेंशन करवाइए। अगर आपकी कंपनी बंद हो गई है, ताला लग गया है, कंपनी का अता पता नहीं है, कंपनी अपडेट नहीं कर रही है, तो फिर आप खुद से जो है डेट ऑफ एग्जिट मेंशन कर लीजिए। बट जब भी डेट ऑफ एग्जिट मेंशन करेंगे तो आप बिल्कुल करेक्ट सही डेट ऑफ एग्जिट सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि एक बार अगर गलत डेट ऑफ एग्जिट मेंशन हो गई तो फिर जो है उसको आप ऑनलाइन ठीक नहीं कर सकते, उसके लिए फिर कागज कार्रवाई करनी पड़ेगी। तो डेट ऑफ एग्जिट खुद से अपडेट करें तो सही डेट ऑफ एग्जिट अपडेट कीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो डेट ऑफ एग्जिट हमारी मेंशन हो गई है, अपडेट हो गई है, मैंने मार्क कर दिया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो डेट ऑफ एग्जिट मैंने मेंशन कर दिया है और epf और ईपीएस दोनों में डेट ऑफ एग्जिट मार्क हो गई है, अपडेट हो गई है।
क्लियर। अब चलिए यहाँ पर मैं सर्विस हिस्ट्री का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख, देख सकते हो डेट ऑफ एग्जिट जो है अपडेट हो गई है। क्लियर। अब यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर क्लेम फॉर्म 31 19 10C 10D का ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन कर देता हूँ और यहाँ पर जो है वेरीफाई कर लेता हूँ। उसके बाद यस कर देते हैं और यहाँ पर प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद I want to apply for और यहाँ पर देखिए सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो पहले ओनली PF एडवांस फॉर्म 31 आ रहा था, अब यहाँ पर फॉर्म 19 भी आ गया, 10C भी आ गया और यहाँ पर स्कीम सर्टिफिकेट फॉर्म 10C भी आ गया। यहाँ पर देख सकते हो फॉर्म 19 और 10C आ गया। तो डेट ऑफ एग्जिट जब तक आपकी करंट PF मेंबर आईडी में अपडेट नहीं रहेगी, मेंशन नहीं रहेगी, तब तक जो है फॉर्म 19 और 10C जो है नहीं शो होगा। तो यही एक सबसे बड़ा कारण रहता है फॉर्म 19 और 10C show नहीं होने का।
तो आपने देख लिया, इसका एक ही कारण रहता है कि आपने कंपनी जो छोड़ दी, दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, चार महीने हो गए, पाँच महीने हो गए, छः महीने हो गए, बट आपके जो करंट जो PF मेंबर आईडी है उसमें डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं है, डेट ऑफ एग्जिट उसमें जो है नहीं डाल रखी कि कब आपने कंपनी छोड़ी है। इसी वजह से form PF advance form 31 show होता है। और जब एक बार आप डेट ऑफ एग्जिट खुद से अपडेट कर देंगे या फिर कंपनी से डेट ऑफ एग्जिट मेंशन करवा लेंगे करंट PF मेंबर आईडी में, जो लेटेस्ट जो PF सर्विस रहती है उसमें, उसके बाद PF एडवांस फॉर्म 31 भी शो होगा, 19 भी शो होगा, 10C भी शो होगा, 10D भी शो होगा, 10C scheme certificate certificate वाला भी शो हो जाएगा, सारे फॉर्म शो हो जाएंगे जैसे कि आपने देखा। तो यही एक मुख्य कारण है फॉर्म 19 और 10C show नहीं होने का। क्लियर? अगर यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि यहाँ तक आप वीडियो देख रहे हो। मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे कि आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हो। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे होगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे कि कहाँ से, कौन से स्टेट से, कौन सी जगह से आप ये वीडियो देख रहे हो। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जो भी करना है कर दो यार। और हमने टेलीग्राम पर भी चैनल बना लिया है, टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही था। इजाजत दीजिए अपने प्रदीप भाई को, मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई हेल्पफुल नॉलेज वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.